नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर राजू ईश्वरन है। घुटने की arthritis में हम अक्सर पेशेंट्स को इंजेक्शंस की सलाह देते हैं। कई तरह के इंजेक्शंस आते हैं, मेनली तीन तरह के घुटने की arthritis के लिए इंजेक्शंस आते हैं। इन तीन वीडियो की श्रृंखला में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि घुटने की arthritis के लिए हमारे पास आज की डेट में क्या-क्या इंजेक्शंस हैं, हम इंजेक्शंस कैसे लगाते हैं, आप क्या उम्मीद रख सकते हैं, इंजेक्शंस आपके लिए कितना बेनिफिशियल रहेंगे और इन इंजेक्शन के आम साइड इफेक्ट्स क्या हैं। तो आइए इस पहले वीडियो में जानते हैं कि हमारे पास किस तरह के इंजेक्शंस हैं घुटने की arthritis को ठीक करने के लिए। सबसे पहला और सबसे पुराना इंजेक्शन जो हम काफी टाइम से देते आए हैं वो है steroid का इंजेक्शन। steroid एक पावरफुल एंटी इंफ्लेमेटरी एजेंट होता है। जो आप दवाइयां लेते हैं वो मुंह से लेने वाली एंटी इंफ्लेमेटरी एजेंट्स होती हैं। हम जॉइंट्स के अंदर स्टेरॉइड्स डालते हैं ताकि जॉइंट के अंदर उसका एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन बना रहे। जो दूसरा कैटेगरी का इंजेक्शन बहुत पॉपुलर है वो है लुब्रिकेशन, यानी कि ग्रीस का इंजेक्शन। हाइलन जी एफ ट्वेंटी या और भी तरह के मॉलिक्यूल्स आते हैं। इस तरह के ट्रीटमेंट को हम viscosupplementation कहते हैं। हम जोड़ के अंदर एक high molecular weight lubricant inject करते हैं और ये लुब्रिकेंट एक नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड की तरह बिहेव करता है आपके जॉइंट के अंदर। न्यूटोनियन फ्लूइड्स वो होते हैं जिनकी विस्कोसिटी बराबर रहती है, पर नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड्स ऐसे होते हैं जिनकी विस्कोसिटी स्ट्रेस पे यानी कि लोड एप्लीकेशन पे बढ़ती है। सो, ये वाले ग्रीस के इंजेक्शन जॉइंट के अंदर नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड्स की तरह एक्ट करते हैं। जब भी आप वजन देते हैं, जब भी आप खड़े होते हैं, जब भी आप चलते हैं, इनकी विस्कोसिटी बढ़ती है। जब आप रेस्ट करते हैं तो इनकी विस्कोसिटी नॉर्मल हो जाती है। एक तीसरे टाइप का इंजेक्शन जो कि हाल में बहुत पॉपुलर हुआ है वो है ब्लड के इंजेक्शंस, यानी कि PRP या प्लेटलेट रिच प्लाज्मा के इंजेक्शंस। इन इंजेक्शंस में हम आपका थोड़ा सा ब्लड लेते हैं, टिपिकली 30 सीसी ब्लड, और उसको हम एक स्पेशल प्रोसेस से एक सेंट्रीफ्यूज में घुमा के उसमें से 2 या 3 सीसी प्लेटलेट्स के निकालते हैं। प्लेटलेट्स बड़े अच्छे सेल्स होते हैं हमारे ब्लड के, उसके अंदर अल्फा ग्रैन्यूल्स करके चीज होती है जिसमें बहुत सारे ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं। ऑलमोस्ट प्लेटलेट रिच प्लाज्मा में अनगिनत ग्रोथ फैक्टर्स हैं जो कि आपके जोड़ के इंटरनल ढांचे को ही बदल देती हैं। तो ये एक तरह का बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट है arthritis का। तो ये तीन इंजेक्शंस तीन अलग तरीके से काम करते हैं। आइए देखें कि इन तीन इंजेक्शंस की कैसे तुलना होती है। अगर हम देखें एक पेशेंट के नजरिए से कि डॉक्टर साहब मेरे को आराम सबसे पहले कब मिलेगा, steroid से आराम आपको सबसे ज्यादा तेज मिलता है। जनरली स्टेरॉइड्स लगा के 2 या 3 दिन के अंदर ही आराम आना शुरू होता है, जबकि PRP और viscosupplementation में अंदाजन 1 महीना लगता है। दूसरा सवाल हमारे पेशेंट्स का होता है कि जो आराम मिला है हमको वो कितने टाइम तक मिलेगा।
इसमें आराम का ड्यूरेशन सबसे शॉर्ट steroid के साथ है। दो या तीन हफ्ते से ज्यादा आप उम्मीद मत रखिए कि steroid का इंजेक्शन काम करेगा। PRP और विस्को सप्लीमेंट के इंजेक्शंस अंदाजन एक साल तक काम करते हैं, कई बार उससे ज्यादा भी काम करते हैं। प्रैक्टिकल क्वेश्चन, कौन सा इंजेक्शन सबसे चीप पड़ता है? स्टेरॉइड्स आज की डेट में सबसे चीप पड़ते हैं। किस इंजेक्शन के सबसे कम साइड इफेक्ट्स हैं? वेल, स्टेरॉइड्स के सबसे ज्यादा साइड इफेक्ट्स हैं। PRP और विस्को सप्लीमेंटेशन के बराबर और सबसे कम साइड इफेक्ट्स हैं। और तीसरा और सबसे वैलिड सवाल कि आज की डेट में रिसर्च क्या कहती है? अभी 2020 इसी महीने छपे हुए इस आर्टिकल में यह पाया गया है, ये लेवल वन एविडेंस है, लेवल वन सबसे ऊंचा एविडेंस माना जाता है। इस लेवल वन एविडेंस के अकॉर्डिंग जो हाई मॉलिक्यूलर वेट विस्को सप्लीमेंट्स होते हैं, जैसे कि हाइलन जी एफ ट्वेंटी, आज की डेट में सबसे असरदार है घुटने की arthritis में। PRP का अनसर्टन रोल है, अभी भी रिसर्च इतनी अच्छी नहीं है कि हम आपको अच्छी रिकमेंडेशंस दे पाएं। एंड स्टेरॉइड्स शॉर्ट टाइम के लिए एक्ट करते हैं, लॉन्ग एक्टिंग स्टेरॉइड्स भी मिलते हैं मार्केट में, बट अभी वो इंडिया में लॉन्च नहीं हुए, अभी विदेश में ही लॉन्च्ड है। एंड स्टेरॉइड्स के अपने साइड इफेक्ट्स हैं। इस वीडियो की श्रृंखला में जैसे आप आगे देखेंगे मैं इन साइड इफेक्ट्स को भी कवर करूंगा।